नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। आज का टॉपिक है भक्ति और सूफी आंदोलन। मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये दो ऐसे टॉपिक है जहां से किसी भी एग्जाम में प्रश्न बनता ही बनता है, चाहे हम लोग बात कर लें स्टेट पीसीएस की, यूपीएससी की। और इसमें आपको लगभग देखने के लिए मिलेगा, लगभग 90 के आसपास एमसीक्यू देखने के लिए मिलेगा, जो विगत किसी न किसी स्टेट पीसीएस और यूपीएससी में पूछा ही गया है। चलिए हम लोग बारी बारी से इसे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया था, कब किया गया था, यहाँ पे किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो शुरुआत किया गया था अलवार संतों के ही यहाँ पे द्वारा किया गया था। क्योंकि भक्ति आंदोलन का जो उदय है सर्वप्रथम द्रविड़ देश में हुआ। द्रविड़ देश मतलब दक्षिण हो गया यहाँ पे, और द्रविड़ शैली के रूप में भी, खासकर मूर्ति शैली के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, द्रविड़ शैली, तो द्रविड़ में देश में हुआ। वहाँ से उसका प्रचार देखिए उत्तर में किया गया। सब मैंने पढ़ा दिया आप लोगों को कि कैसे उत्तर से दक्षिण आया, फिर दक्षिण से उत्तर गया। भगवत पुराण में कहा गया है कि भक्ति द्रविड़ देश में जन्मी, कर्नाटक में ये विकसित हुई तथा कुछ काल तक महाराष्ट्र में रहने के बाद गुजरात में पहुंचकर यहाँ पे जीर्ण हो गई। भक्ति आंदोलन का सूत्रपात दक्षिण में 8वीं सदी में महान दार्शनिक शंकराचार्य के साथ माना जाता है कि उदय हुआ, जिनके द्वारा अद्वैतवाद की संज्ञा भी दी गई थी और उसके साथ साथ शंकराचार्य ने पूरे भारत में चार चार मठों की भी स्थापना किया हुआ था, जिन्होंने विशुद्ध अद्वैतवाद का प्रचार किया। भक्ति आंदोलन को दक्षिण के वैष्णव जो अलवार संत और शैव नयनार संतों ने पूरी तरीके से प्रचारित किया हुआ था। तो अलवार का मतलब हो जाएगा वैष्णव संत और यहाँ पे नयनार का मतलब हो जाएगा जो भी शैव संत थे। और बिल्कुल ही निर्गुण थे। निर्गुण मतलब निराकार ईश्वर को मानने वाले, मूर्ति पूजा का ये लोग विरोध करते थे, जाति प्रथा का विरोध करते थे। बड़ा शानदार तरीके से लोग जो भी क्षेत्रीय भाषा थी उस क्षेत्रीय भाषा को बहुत आगे तक इन लोगों ने पहुँचाने का कार्य किया। भक्ति आंदोलन का भारत में पुनर्जन्म कब हुआ? इसका पुनर्जन्म देखिए अगर देखा जाए उत्तर भारत में तो 15वीं और 16वीं शताब्दी ईस्वी के आसपास, ध्यान रखिएगा ये टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए शंकराचार्य हो गया, रामानुजाचार्य हो गया, लेकिन भारत में उत्तर में खासकर ले जाने का श्रेय रामानुज को दिया जाता है। लेकिन रामानुज के द्वारा ले जाया तो गया, लेकिन अपने पिक पे पहुंचा जब मीराबाई आई, ठीक है, कबीर आए, इधर चैतन्य महाप्रभु आए, शंकर, ठीक है, बहुत सारे जो नाम है तो आपको ध्यान रखना है, वो सब दौर है यहाँ पे 15वीं और 16वीं शताब्दी का दौर है। तो भक्ति आंदोलन का इतिहास महान धर्म सुधारक शंकराचार्य के समय से प्रारंभ होता है, जिन्होंने बौद्ध धर्म के प्रभाव को समाप्त करने के लिए 8वीं शताब्दी में अद्वैतवादी दर्शन का प्रतिपादन किया था। भक्ति आंदोलन का पुनर्जन्म 15वीं 16वीं शताब्दी सदी में हुआ था, जब इसके नेतृत्व का बागडोर कबीर, नानक, तुलसी, यहाँ पे सूरदास, मीराबाई ने पूरी तरीके से संभाली थी।
बुद्ध और मीराबाई के जीवन दर्शन में मुख्य साम्य यहाँ पे क्या था? तो देखिए यहाँ पे ऐसे प्रश्न जब पूछता है तो एक एनालिसिस की प्रक्रिया से, एक विश्लेषण परक क्षमता से आप नहीं गुजरेंगे तो हमेशा ही यहाँ पे आपको समस्या आएगी। अब दोनों के जीवन में यहाँ पे जो कॉमन चीज़ देखेंगे, जैसे कि बुद्ध बोलते हैं दुख, ठीक है, दुख दुख, ठीक है, दुख का कारण ही तृष्णा है यहाँ पे। तो मीरा के भी लाइफ में उसी प्रकार का दुख था। देखिए उनको विष पीने के लिए दिया गया, मारने के लिए, लेकिन वो भक्ति में इतना लीन थी कि उनको कुछ असर ही नहीं हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे संसार दुखपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, संसार दुखपूर्ण है। दोनों के विचारधारा में, दोनों के दर्शन में एक कॉमन चीज़ था। बुद्ध और मीराबाई के जीवन के दर्शन में मुख्य साम्य यह था कि दोनों ने संसार को दुखपूर्ण माना। दुख बौद्ध धर्म के चार आर्यों में से प्रथम यहाँ पे है, जैसे दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, तो फिर दुख का निवारण कैसे है? यही तो चार आर्य सत्य था। और मोक्ष प्राप्ति करने के लिए बुद्ध ने ही बताया था कि चार आर्य सत्य को मानते हुए अष्टांगिक मार्ग को फॉलो करो, मोक्ष की प्राप्ति जरूर होगी। कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म, संप्रदाय या जाति ना पूछो। देखिए कितना अच्छा कोटेशन है, लाइन बाय लाइन मैंने आपको कराया हुआ था। कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म, संप्रदाय या जाति ना पूछो, यह कथन किसका है? ये हो जाएगा, ये कथन हो जाएगा रामानंद का। ध्यान रखिएगा, रामानंद का, जिन्होंने सामाजिक समानता पे बल देते हुए पूरी तरीके से धार्मिक समानता पे भी उनके द्वारा बल दिया गया। उपयोग कथन देखिए संत रामानंद जी का है। इनके शिष्यों में सभी जाति एवं संप्रदाय के यहाँ पे लोग शामिल थे, बहुत सारे, समझ रहे हैं ना, जो शिष्य थे इनके। सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी। उन्होंने क्या करने का प्रयास किया तो अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। जैसे कि अगर हम लोग बात करें रामानंद की, तो इन्होंने हिंदी को बहुत ऊंचे लेवल पे ले जाने का प्रयास किया। वैसे ही यहाँ पे देखेंगे कबीर की, तो हिंदी की उपभाषा अलग अलग, जैसे कि अवधी हो गया, इधर खड़ी बोली हो गया, ब्रिजभाषी हो गया। वैसे ही मीरा ने राजस्थानी साहित्य को बहुत ऊंचे ले जाने, ऊंचे स्तर पे ले जाने का प्रयास किया। इधर वहीं देखेंगे गुजरात के ही तरफ तो नरसिंह मेहता ने भी गुजराती साहित्य को चरम लेवल पे ले जाने का प्रयास किया। इधर आप बंगाल में चैतन्य महाप्रभु को कैसे भूल सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे कह रहा है कि एक समान जो विशेषता थी, ठीक है, जो उनके यहाँ पे भक्त समझते थे वो था उनका, ठीक है, क्षेत्रीय भाषा में। ध्यान रखिएगा वो जो भाषा, ठीक है, चाहे वो दक्षिण भारत में कार बात करे, चाहे वो उत्तर भारत में बात करे। दूसरा देखिए यहाँ पे पुरोहित वर्ग की सत्ता को नकारा। देखिए ये भी सत्ता मतलब नकारा गया है, लेकिन इसमें ठीक है उतना मतलब समझ रहे हैं ना सही नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारा अगर सही है यहाँ पे तो उसमें सबसे ज़्यादा जो बेस्ट होगा वो आपको चुनना होगा। स्त्रियों को मंदिर जाने का यहाँ पे प्रोत्साहित किया, ऐसा बिल्कुल यहाँ पे नहीं था। निर्गुण अवधारणा भी चल रही थी, खासकर कबीर जैसे, गुरु नानक जैसे पंथ जो, ठीक है, मूर्ति पूजा को प्रोत्साहित किया, ये भी यहाँ पे गलत है। तो कुल मिला के यहाँ पे देख रहे हैं करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसका ए।
भक्ति आंदोलन के संतों का आचार बहुत ऊंचा था, उसमें से बहुत ने देशों का भ्रमण किया और वे कई प्रकार के लोगों से मिले जिनके विचार भिन्न थे। उन संतों ने साधारण लोगों की भाषाओं को उन्नत करने में योगदान दिया। उन्होंने हिंदी, पंजाबी, बंगला, तेलुगु, कन्नड़, तमिल इत्यादि भाषाओं की उन्नति में बहुत योगदान दिया। मराठी भाषा को आप कैसे भूल सकते हैं? मराठा में देखिए कितना मैंने ज़बरदस्त जो भक्ति का उफान आया, वहाँ पे मराठी भाषा का जन्म हुआ, मराठी लोग एक हो गए। भक्ति आंदोलन के संत अपने उपदेश क्षेत्रीय एवं स्थानीय भाषाओं में देते थे ताकि वहाँ के लोग उनके उपदेशों को आसानी से सोच मतलब सुन और समझ सकें। इस कारण देखिए धीरे धीरे क्षेत्रीय भाषाओं का विकास होता चला गया। नेक्स्ट प्रश्न, मध्ययुगीन भारत के इतिहास माने मध्ययुगीन भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में सूफी निम्नलिखित में से किस तरह के आचरण का व्यवहार करते थे? किस तरह के आचरण का व्यवहार करते थे? ये सॉरी निर्वाह करते थे, निर्वाह माने अपना जीवन यापन करते थे। नंबर वन यहाँ पे ध्यान साधना और श्वास नियमन बिल्कुल सही है। एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम ये भी बिल्कुल सही है। श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए पवित्र गीतों का ये लोग गायन भी करते थे, जिससे कि जन समूह से इनका पूरी तरीके से जुड़ाव होता था। तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे, इसीलिए यहाँ पे तीनों का तीनों उत्तर देखिए यहाँ पे कोई करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा डी। देख पा रहे हैं यहाँ पे मध्यकालीन भारत में सूफियों के उद्भव से समाज में समरसता फैलाने में मदद मिली। ये सूफी ध्यान साधना और कठोर श्वास नियमन जैसी यौगिक क्रियाओं को किया करते थे। वे एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम करते थे तथा समाज में एकता और सौहार्द फैलाने तथा श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए गीतों एवं यहाँ पे संगीत का लोग सहारा लेते थे। कामरूप में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाया, कहाँ पे यहाँ पे बनाया, यहाँ पे ध्यान रखिएगा तो शंकर देव ने ध्यान रखिएगा, शंकर देव ने, ठीक है। कामरूप जो असम राज्य में स्थित एक जगह का नाम है, वहीं पे देखिए वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाने का कार्य शंकर देव के यहाँ पे द्वारा किया गया। एकेश्वरवाद उनके धर्म का मूल्य उद्देश्य था, ध्यान रखिएगा। शंकर निर्गुण, ठीक है ना, निर्गुण चीज़ों को मानने वाले थे। वे विष्णु या उनके अवतार कृष्ण को अपना अभीष्ट यहाँ पे मानते थे, लेकिन निर्गुण तरीके से मानने का प्रयास करते थे। सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकरदेव संबंधित थे, किस संप्रदाय से संबंधित थे? तो ध्यान रखिएगा वैष्णव संप्रदाय से, क्योंकि शंकरदेव इसके अलावा वहीं पे चैतन्य महाप्रभु, दो जो नाम है ध्यान रखिएगा वैष्णव संप्रदाय, चूंकि शंकरदेव तो कृष्ण को यहाँ पे बहुत अधिक माना उन्होंने, सॉरी चैतन्य महाप्रभु ने। असम एवं कूच बिहार में वैष्णव धर्म का परिवर्तन किसने किया? यहाँ पे वैष्णव धर्म का परिवर्तन देखिए यहाँ पे, ठीक है, शंकर देव के द्वारा किया गया।
रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? तो रामानुजाचार्य ने आपको क्या दिया था, आपको ध्यान आपको होना चाहिए, ठीक है। तो रामानुजाचार्य ने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया हुआ था विशिष्टाद्वैतवाद, यहाँ पे दिया हुआ था, ध्यान रखिएगा विशिष्टाद्वैतवाद यहाँ पे दिया हुआ था। वैष्णव आचार्य देखिए यहाँ पे रामानुज भक्ति आंदोलन के प्राचीनतम प्रचारक थे। उन्होंने सगुण ईश्वर को उपासना पर बल दिया, उनके मत को विशिष्टाद्वैतवाद यहाँ पे कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा यही विशिष्टता जो द्वैतवाद है, शंकराचार्य के जो अद्वैतवाद को पूरी तरीके से इस विशिष्टाद्वैत में काटने का प्रयास किया गया। इसमें बताया गया कि देखिए ब्रह्म ईश्वर नहीं है, ब्रह्म ब्रह्म है, ब्रह्म पूरी तरीके से सृष्टि का निर्माण करता है, वो कारण है, और जो यहाँ पे जीव है वो कार्य है पूरी तरीके से, ठीक है, वो स्टॉक है, तो ये यहाँ पे सैंपल है। तो ऐसे में ब्रह्म देखिए, ठीक है, ब्रह्म जीवों की पूजा कैसे कर सकता है, ठीक है। इसमें एक हायरार्की क्रम होना चाहिए, मैंने आपको समझाया हुआ था कि भक्ति उत्पन्न के लिए एक पद होना चाहिए, ठीक है, मैंने एक अनुक्रम होना चाहिए। यहाँ पे किसी का पद ऊंचा है, किसी का पद नीचा है। सोचिए अगर आप अपने सहपाठी से कहेंगे कि भाई उसमें भी ब्रह्म है, तो बोलेंगे भाई तुम हमारी पूजा करो, क्या वो करेगा? उसके अंदर भक्ति का भाव ही नहीं जगेगा। तो यही ध्यान रखिएगा, विशिष्टता जो द्वैतवाद है, ठीक है, वैष्णव धर्म के जो आचार्य रामानुजाचार्य के द्वारा इस विशिष्टता द्वैत के माध्यम से अद्वैतवाद को काटने का प्रयास किया गया। नेक्स्ट है यहाँ पे शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए वल्लभाचार्य के द्वारा, ध्यान रखिएगा वल्लभाचार्य के द्वारा यहाँ पे किया गया। तो वल्लभाचार्य देखिए अब वही है, देखिए ये भी सब वैष्णव धर्म से ही ये लोग भी, ठीक है, निकल रहे हैं, उसी वैष्णव धर्म को मान रहे हैं। तो एक बार जब रामानुजाचार्य ने दे दिया यहाँ पे विशिष्टता द्वैतवाद, तो इसी में देखेंगे कि अब शुद्ध द्वैतवाद, ठीक है, आ, फिर द्वैतवाद आपको दिखाई देगा। तो अब अलग अलग उसी को यहाँ पे विच्छेद करने का प्रयास किया जाएगा। कुछ नहीं ये लोग कर रहे हैं, बल्कि कहीं न कहीं रामानुजाचार्य के द्वारा जो, ठीक है, दर्शन दिया गया था विशिष्टता द्वैतवाद को ये लोग, ठीक है, अलग अलग तरीके से उसको इलोबरेट करने का प्रयास कर रहे हैं। तो श्री वल्लभाचार्य देखे पा रहे हैं यहाँ पे सोमयाजी कुल के तेलुगु ब्राह्मण श्री लक्ष्मण भट्ट के पुत्र थे। परंपरा अनुसार इन्हें रुद्र संप्रदाय के प्रवर्तक विष्णु स्वामी के मत का अनुसरण तथा विकास करके अपना शुद्धाद्वैत मत अर्थात शुद्ध अद्वैतवाद या इन्होंने पुष्टि मार्ग प्रतिष्ठित किया पे, क्योंकि जो भी लोग ठीक है इनके अनुयायी हुए उनको पुष्टि मार्ग के तहत ही शामिल किया गया। ये अग्नि के अवतार माने जाते हैं। इनके जीवन का अधिकांश समय देखेंगे तो काशी, अरैल मतलब वर्तमान में जिसे प्रयाग बोला जाता है, एवं वृंदावन में व्यतीत हुआ। नेक्स्ट, महाप्रभु वल्लभाचार्य की जन्मस्थली कहाँ है? तो इनकी जो जन्मस्थली है ध्यान रखिएगा चंपारण्य में है, ध्यान रखिएगा चंपारण्य में है।
भक्तिकालीन सगुण धारा की कृष्ण भक्ति शाखा के आधार स्तंभ एवं पुष्टि मार्ग के प्रणेता श्री वल्लभाचार्य का जन्म देखिए विक्रम संवत ध्यान रखिएगा 1535 में वैशाख कृष्ण एकादशी को दक्षिण भारत के कांकरवाड़ ग्रामवासी तेलुगु ब्राह्मण श्री लक्ष्मण भट्ट जी की पत्नी, कितना नंबर नाम दिया देखिए यहाँ पे, इलम्मा गारू के गर्भ से वर्तमान छत्तीसगढ़ राज्य के निकट चंपारण्य में हुआ। माने इस तरह सा इतना कॉम्प्लिकेटेड करने की यहाँ पे ज़रूरत क्या है, सीधी सी तो बात है। यहाँ के पिता का नाम क्या है, माता का नाम क्या है, यहाँ पे इनका जन्म क्या हुआ, लेकिन देखिए कैसे एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो उन्हें वैश्वानरावतार यहाँ पे अर्थात अग्नि का अवतार भी यहाँ पे कहा जाता है। किनको, तो यहाँ पे वल्लभाचार्य को, ध्यान रखिएगा वल्लभाचार्य को। निम्नलिखित में से कह रहा है कि कौन यहाँ पे सुमेलित है यहाँ पे, ठीक है। तो अद्वैतवाद देखिए रामानुजम यहाँ पे दिया हुआ है, आपको ध्यान होगा, ठीक है। अद्वैतवाद तो यहाँ पे देख पा रहे हैं रामानुजम के द्वारा तो यहाँ पे नहीं दिया गया था, शंकराचार्य के द्वारा दिया गया था। विशिष्टाद्वैतवाद उल्टा कर दिया है, ये दिया गया था रामानुजाचार्य के द्वारा। द्वैतवाद यहाँ पे देखिए माधवाचार्य दिया है, ठीक है, जो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। और द्वैता द्वैतावाद जो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो द्वैता द्वैता जो वाद है वल्लभाचार्य है, जबकि वल्लभाचार्य नहीं बल्कि निम्बकाचार्य है, तो इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर यहाँ पे सी हो जाएगा। बाकी सारा एक्सप्लेनेशन दिया हो जो मैंने आपको समझा दिया है। सूची वन को सूची टू से यहाँ पे सुमेलित करना है, जैसे कि नंबर वन यहाँ पे वल्लभाचार्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य, उसके बाद यहाँ पे ठीक है शंकर है यहाँ पे। तो पहले शंकर से शुरू करते हैं, बहुत आसान है। देखिए शंकर का हो जाएगा अद्वैतवाद, उसके बाद हो जाएगा रामानुजाचार्य का विशिष्टाद्वैतवाद, इसी से देखिए क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बाकी और भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि वल्लभाचार्य का था पुष्टि मार्ग था, लास्ट में बच गए माधवाचार्य, ये हो जाएगा द्वैतवाद, ध्यान रखिएगा द्वैतवाद। तो यहाँ पे हो जाएगा ए का दो, बी का हो जाएगा तीन, ए का दो और बी का तीन, ठीक है, ऐसा एक ही ऑप्शन है, देख पा रहे हैं सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है कि बीजक संत दादू दयाल के उपदेशों का एक संकलन है। मैंने आपको चिल्ला चिल्ला के समझाया हुआ था कि बीजक, ध्यान रखिएगा, बीजक को तीन पार्टों में बांटा गया है, ठीक है। एक कबीर का, ध्यान रखिएगा कबीर का है, ठीक है। पुष्टि मार्ग के दर्शन को माधवाचार्य ने प्रतिपादित किया हुआ था। तो अभी हम लोगों ने देखा था पुष्टि मार्ग को वल्लभाचार्य के द्वारा बताया गया था, ध्यान रखिएगा वल्लभाचार्य, वल्लभाचार्य के द्वारा, ठीक है। तो ये भी गलत हो जाएगा, यूपीएससी कहीं पूछा गया प्रश्न IAS 2014 का है, कोई भी करेक्ट आंसर यहाँ पे नहीं होगा। यही है देखिए जो मैंने पढ़ाया हुआ आप लोगों को MEDIAEVAL HISTORY, उसको देखिए, देखने के बाद जब भी इस तरह का प्रश्न आएगा फील करेंगे, ठीक है। मतलब बिल्कुल ऐसे सारे जो प्रश्न हैं यहाँ पे इंक्लूड यूपीएससी में जो भी प्रश्न पूछा गया है आपको इतना डिफिकल्ट नहीं लगा है, क्योंकि मैंने काफ़ी उसको, ठीक है, डिटेलिंग एनालिसिस करके फैक्ट कॉन्सेप्ट सब तरह से आपको पढ़ाने का प्रयास किया है।
देख पा रहे हैं, बीजक संत कबीरों के उपदेशों का संकलन है जो कबीर पंथी संप्रदाय के मानने वालों का पवित्र ग्रंथ है। पुष्टि मार्ग वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत आता है। पुष्टि मार्ग का दर्शन वल्लभाचार्य द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दोनों कथनों के असत्य होने के कारण विकल्प डी सही उत्तर है यहाँ पे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस भक्त संती ने, मैंने सॉरी, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था? मैंने बताया हुआ था आपको रामानंद के द्वारा, ध्यान रखिएगा रामानंद के द्वारा। थोड़ा इनकी बारे में देख लीजिए, रिवीजन हो जाएगा आप लोगों को कि उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा भक्ति आंदोलन का यहाँ पे प्रचार करने का प्रयास किया गया और ये और कोई नहीं थे बल्कि रामानुजाचार्य के बहुत सारे शिष्यों में से एक रामानंद भी थे। इनका जन्म देखिए बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, वर्तमान में जिसे प्रयाग आप कह लीजिए, प्रयागराज कह लीजिए, ठीक है, यहीं पे कान्यकुब्ज ब्राह्मण परिवार में हुआ था। प्रयाग तथा वाराणसी में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। एक सगुण ईश्वर में विश्वास करते थे। इन्होंने भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार करते हुए राम सीता की उपासना का आदर्श समाज के सामने रखा। माना जाता है कि बचपन से मतलब राम सीता राम सीता राम राम इनके कान में इस कदर डाल दिया गया। क्योंकि रामानुजाचार्य के शिष्य होते हुए भी जो रामानुजाचार्य वैष्णव को मानते थे, ये बिल्कुल ही देखेंगे तो डिफरेंट। मैंने बताया था एक धर्म था उत्तर भारत में स्मार्त धर्म, उसी स्मार्त धर्म के तहत राम की पूजा की जाती थी, कृष्ण की पूजा की जाती थी। तो ये वही राम को यहाँ पे मान रहे हैं, ध्यान रखिएगा। उन्होंने सर्वप्रथम अपने संदेश का प्रचार देखिए हिंदी भाषा में किया। रैदास का जन्म वाराणसी में, तुलसीदास का जन्म चित्रकूट में, बाकी और भी देख लीजिए, ठीक है, रैदास हो जाएगा, ठीक है, और वाराणसी में, ठीक है, जो कि इन्हीं के शिष्यों में से सब कोई एक है। तुलसीदास का जन्म यहाँ पे चित्रकूट में तथा कुंभन दास का जन्म यहाँ पे ब्रजभूमि में। तो रैदास देखिए यहाँ पे मीराबाई के भी, ठीक है, ये गुरु रहे हैं रैदास। नेक्स्ट, मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस संत का जन्म प्रयाग में हुआ था? वो संत का नाम है यहाँ पे रामानंद। कबीर किसके शिष्य थे? ध्यान से देखते चलिए तो कबीर जो शिष्य थे देखिए यहाँ पे रामानंद के, ध्यान रखिएगा रामानंद के अभी हम लोगों ने देखा हुआ था। तो कबीर रामानंद के माना जाता है कि बारह शिष्यों में से प्रमुख थे। लोक परंपरा के अनुसार उनका जन्म किसी विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से वाराणसी के समीप हुआ था तथा पालन पोषण एक जुलाहा दंपति नीरू और ठीक है नीमा ने यहाँ पे किया हुआ था। तो जुलाहा देखिए, ये जुलाहा पहले हिंदू धर्म में लोग आता था, बाद में चूंकि बड़ी समस्या आई हिंदू धर्म के अंतर्गत भी, खासकर जुलाहों की निचली कैटेगरी में, समझ रहे हैं ना, माने निम्न वर्गों की श्रेणी में उनको रखा जाता था, सामाजिक स्थिति अच्छी नहीं थी, तो ये जुलाहा आगे चल के अपना कन्वर्टर करवा लिया, मैंने कन्वर्ट धर्मांतरण कर लिया सब मुस्लिम में। इसीलिए कबीर को लेकर हिंदू भी बोलते हैं कि हिंदू है, मुस्लिम भी बोलते हैं कि मुस्लिम है, ऐसे चलते रहता है, आपको समझना है।
बीजा का रचयिता यहाँ पे कौन है? तो बीजा का रचयिता यहाँ पे हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा, कबीर। बीजा के रचयिता कबीर है। यह कबीर पंथी संप्रदाय के अनुयायियों का मुख्य धार्मिक ग्रंथ है, जिसमें कबीर के दोहों का संकलन है। ऐसी बानी बोनिए मन का पक होए, ठीक है, बहुत मतलब एकदम उसमें इतने सारे उसमें संग्रह है कि पढ़ के आपको मज़ा आ जाएगा। कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक यहाँ पे कौन है? तो संकलन का जो शीर्षक है देखिए यहाँ पे कबीर एवं धर्मदास के बीच जो किया गया अमर मूलक में किया गया है। ध्यान रखिएगा, अमर मूलक में यहाँ पे किया गया है। इसके अलावा देख पा रहे हैं शब्द, साखी एवं रमैनी कबीर की रचनाएं हैं, परंतु धर्मदास के साथ जो कबीर के जो संवाद का जो संकलन किया गया है वो अमर मूल शीर्षक के अंतर्गत किया गया। जैसे कि युधिष्ठिर और यम के बीच संवाद हुआ तो उसको ठीक है कोई ना कोई बुक में लिख दिया गया, यहाँ पे भी संवाद ही हो रहा है, ठीक है, धर्मदास और कबीर के बीच, तो यहाँ पे उसको शामिल किया गया अमर मूलक में। मलुकदास एक संत कवि थे, कहाँ के थे? ध्यान रखिएगा कड़ा के, ध्यान रखिएगा कड़ा के। मरु सॉरी मलुकदास कड़ा के संत कवि थे। संत मलुकदास का जन्म लाला सुंदरदास खन्नी के घर में पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान में कौशाम्बी जिला में स्थित है वहीं पे हुआ था। संत घासीदास के पिताजी का नाम क्या था? तो देखिए संत घासीदास के पिताजी का नाम पूछ लिया है, छत्तीसगढ़ पीसीएस का सवाल है, महंगू था, ध्यान रखिएगा महंगू था। तो ये छत्तीसगढ़ पीसीएस की तैयारी करने वालों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गुरु घासीदास का जन्म सत्रह सौ छप्पन में छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के गिरौदपुरी गांव में हुआ था। उनके पिता देखिए महंगू दास और माता यहाँ पे अमरावती थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम यहाँ पे है? तो देख पा रहे हैं यहाँ पे जैसे कि शंकराचार्य सबसे पहले वही आए, रामानुजाचार्य, उसके बाद से रामानंद हो गया, फिर उत्तर भारत में तो लाइन ही लग गया। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, रामानुज के बाद यहाँ पे देखिए चैतन्य महाप्रभु है, तो बिल्कुल करेक्ट उत्तर होगा यहाँ पे, क्योंकि तीन ही ऑप्शन दिया है, लंबा चौड़ा भी दिया रहा था तो हम लोग बना लेते। शंकराचार्य का काल देखिए लगभग आठवीं शताब्दी, अर्थात रामानुज का काल देख पा रहे हैं यहाँ पे लगभग वही ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी देख पा रहे हैं, और चैतन्य का काल है यहाँ पे पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी का दौर है। निम्न में भक्ति संतों का सही तैथिक क्रम यहाँ पे बताना है आपको, ठीक है। तो यहाँ भी क्रम से सजाना है, ठीक है, बहुत आसान है। सबसे पहले कबीर आए, गुरु नानक, ठीक है, चैतन्य, उसके बाद मीराबाई, ठीक है। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। कबीर हो जाएगा रामानंद के शिष्यों में से एक है यहाँ पे। गुरु नानक चूँकि सिख धर्म की स्थापना किया, और चैतन्य महाप्रभु बंगाल के तरफ, और उसी के समकालीन यहाँ पे हो जाएंगी मीराबाई, ठीक है। कौन? मीराबाई, जिसके गुरु रैदास हुआ करते थे। ये टाइम पीरियड आप देख पा रहे हैं, ठीक है, इसे पूछेगा नहीं लेकिन जानकारी के लिए थोड़ा सा दिखना चाहिए कि कहाँ कहाँ कब कौन कौन यहाँ पे आया हुआ है। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे लगभग जो चैतन्य और मीराबाई है बिल्कुल एक दूसरे के समकालीन आपको नज़र आते हुए दिखाई देंगे।
भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिएगा। बारह ज्योतिर्लिंग की अभी तक स्थापना किया गया है। भगवान के शिव की प्रतिष्ठा में भारत के विभिन्न भागों में बारह ज्योतिर्लिंग की स्थापना किया गया है। अब ये जो नाम है बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि नंबर वन केदारनाथ में ध्यान से सुनते चलिए, उसके बाद विश्वनाथ, वैद्यनाथ में, महाकालेश्वर में, ओंकारेश्वर में, नागेश्वर, सोमनाथ, त्र्यंबकेश्वर, घृणदेश्वर, घृणेश्वर, भीमशंकर, मल्लिकार्जुन स्वामी और यहाँ पे हो जाएगा लास्ट में रामेश्वरम में। तो कुल मिला के देखिए उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक बारह बारह जो ज्योतिर्लिंगों की स्थापना किया गया है, जो कि आज वर्तमान में हिंदू धर्म के अंतर्गत बहुत बड़ा ये सब तीर्थ स्थल बन चुका है। जरूर ठीक है, इन सारे जगहों को घूमना चाहिए। नेक्स्ट, रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो वैष्णव, ध्यान रखिएगा वैष्णव ही यहाँ कहा जाता है। भक्ति आंदोलन के प्रचारक प्रसिद्ध वैष्णव आचार्य रामानुज ने सगुण ईश्वर की उपासना पर बल दिया। उनका मत था, देखिए विशिष्टाद्वैतवाद यहाँ पे कहा जाता है और उनके अनुयायी ध्यान रखिएगा वैष्णव कहलाए। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गुरु नानक का जन्म स्थल था? तो गुरु नानक का जो स्थान था जन्म स्थल का वो हो जाएगा ननकाना। तो ननकाना ध्यान रखिएगा इन्हीं का जन्म स्थान था गुरु नानक देव का। वर्तमान में इसको तलवंडी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि ठीक है देखा जाए तो पश्चिमी जो पाकिस्तान है, पंजाब का जो क्षेत्र है, वहीं पे हुआ था। पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को हुआ था। और इनकी मृत्यु भी देखिए यहाँ पे वर्तमान में भारत में नहीं हुआ है। वर्तमान में ठीक अगर देखा जाए तो एरिया पाकिस्तान का ही था, जो कि करतारपुर, ध्यान रखिएगा करतारपुर जिसको डेरा बाबा बोला जाता है, तो करतारपुर पाकिस्तान नामक स्थान पे हुई थी। और इसीलिए भारत सरकार ने और पाकिस्तान सरकार ने भी ठीक है सिखों की धार्मिक भावनाओं को ख्याल रखते हुए करतारपुर कॉरिडोर को पूरी तरीके से देखेंगे तो पंजाब जो भारत का पंजाब है, बहुत पंजाब से दूर नहीं है, ठीक है, बहुत कम ही किलोमीटर की दूरी पे देखेंगे तो ये करतारपुर देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन चूँकि है तो पाकिस्तान में, जाएंगे तो वीज़ा लेके ही जाएंगे, ठीक है, तो एक सही तरीके से वहाँ पे मैनेज करने का प्रयास किया गया है। जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? तो यहाँ पे कौन होगा भाई? सिकंदर लोदी। ध्यान रखिएगा सिकंदर लोदी के ये समकालीन थे। गुरु नानक देव देख पा रहे चौदह सौ उनहत्तर से लेकर पंद्रह सौ उनतालीस तक इसने सिख धर्म की स्थापना सिकंदर लोदी के समय यहाँ पे किया हुआ था, जो कि टाइम पीरियड है चौदह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक सिकंदर लोदी भी शासन किया था। नानक एकेश्वरवाद में यहाँ पे विश्वास करते थे तथा निर्गुण ब्रह्मा की उपासना पर बल देते थे। उनका मानना था कि ईश्वर एक है, वह निर्गुण है, निरंकार है, वह अवतारवाद में भी विश्वास नहीं करते थे। आगे चल के इन्हीं के अनुयायियों ने ठीक है पूरी तरीके से गुरु नानक देव को देखिए पूरी तरीके से समझ रहे हैं ना, एक निर्गुण निराकार एक संत के रूप में, भगवान के रूप में स्टेबलाइज कर दिया, सिख धर्म का आरंभ हो गया।
29 नंबर प्रश्न, ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता, आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? यहाँ पे ये संत का नाम यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा नानक, ध्यान रखिएगा नानक। तो महाराष्ट्र में देखेंगे तो मराठियों में भी कुछ बहुत अधिक जातिवाद व्यवस्था देखने के लिए नहीं मिलेगी। वहीं अगर आप पंजाब में देखेंगे तो पंजाब में भी कोई जातिवाद व्यवस्था नहीं देखने के लिए मिलेगी। दोनों में मराठियों में एक मराठी भाषा है, पंजाबियों में एक पंजाबी भाषा है। तो देखिए बड़ा ही एक कुछ सिमिलरिटी दिखाई देगा, जो कि सबसे बड़ा जो इफेक्ट जो हुआ है उसमें देखेंगे तो भक्ति आंदोलन के कारण यह संभव हो पाया है। तो गुरु नानक का कहना है कि ईश्वर व्यक्ति के गुणों को जानता है पर उसकी जाति के बारे में नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लोक में कोई जाति नहीं है। गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से मुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत किया। उनके अनुयायी किसी भी जाति पर ध्यान दिए बिना एक साथ भोजन करते थे, जो आज भी वो परंपरा चली आ रही है। कहीं भी आप चले जाइए, ठीक है, लंगर खाने, जहाँ भी उनका धार्मिक जगह है, आपको मिल जाएगा। मीराबाई समकालीन थी, किसकी समकालीन थी? तो यहाँ पे देखिए, अब चूँकि यहाँ पे तुलसीदास भी है, गुरु नानक भी है, चैतन्य महाप्रभु है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको समझना है, ठीक है, मोर देन वन आंसर यहाँ पे होना चाहिए। देख पा रहे हैं तुलसीदास का टाइम पीरियड भी दिया है, गुरु नानक देव का, चैतन्य महाप्रभु को तब अभी हम लोगों ने देखा भी हुआ था, ठीक है। जबकि ये कह रहा है कि इनके समकालीन नहीं थे, रामकृष्ण परमहंस के समकालीन नहीं थे। लग रहा है प्रश्न ही गलत बता दिया है। प्रश्न पूछता है कि मीराबाई किसके समकालीन नहीं थी, तो उत्तर होता रामकृष्ण परमहंस। ऐसा खेल खेलते रहता है। देखिए यूपीपीसीएस। प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीरा के पति का नाम क्या था? मीरा के पति का नाम था राजकुमार भोज, ध्यान रखिएगा राजकुमार भोज था, ठीक है। राग गोविंद के रचनाकार कौन है? तो राग गोविंद के रचनाकार यहाँ पे हो जाएगा मीराबाई, ठीक है। मीराबाई हिंदू आध्यात्मिक कवयित्री थी, जिसके भगवान, जिनके भगवान कृष्ण के पति समर्पित भजन उत्तर भारत में बहुत ही यहाँ पे लोकप्रिय है। इन्होंने चार ग्रंथों की रचना की, जैसे कि नरसी का मायरा, गीत गोविंद पे, ठीक है, टीका इन्होंने लिखा, राग गोविंद और राग सोरठ, चार नाम याद रखिएगा। इसके अतिरिक्त उनके गीतों का संकलन मीराबाई की पदावली नामक ग्रंथ में देखने के लिए आपको मिल जाएगा। निम्नलिखित संतों को उनके कालक्रम में यहाँ पे नियोजित करना है। तो देखिए कबीर, मीराबाई, नामदेव, नानक आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है, कि नामदेव चूंकि महाराष्ट्र में थे, ठीक है, और नामदेव का जब यहाँ पे नाम आ रहा है तो बिल्कुल आप देखेंगे तो दक्षिण भारत में जब रामानुजाचार्य जब, ठीक है, काफ़ी एक तरीके से पीक पे थे, तो उसी के समकालीन आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको। तो इसीलिए नंबर वन यहाँ पे नामदेव, उसके बाद यहाँ पे नामदेव के बाद कबीर, उसके बाद नानक, लास्ट में यहाँ पे हो जाएगी मीराबाई। करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। देख पा रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले नामदेव का टाइम पीरियड देखिए, उसके बाद यहाँ पे कबीर दास का देखिए, उसके बाद आप देख पा रहे हैं गुरु नानक का, फिर यहाँ पे लास्ट में देखना है आपको मीराबाई का। निम्नलिखित में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? इस्लाम से प्रभावित कौन था? नामदेव। ध्यान रखिएगा, नामदेव इस्लाम से बहुत प्रभावित थे। माने इस्लाम इन द सेंस यहाँ पे सूफी परंपरा उस समय चल पड़ा था, तो ध्यान रखना आपको, ठीक है। चैतन्य मीराबाई एवं चैतन्य मने महाप्रभु, मीराबाई एवं वल्लभाचार्य सगुण संत के रूप में कृष्ण भक्ति के उपासक थे, जबकि नामदेव निर्गुण संत थे। नामदेव मूर्ति पूजा, व्रत, उपवास, तीर्थ यात्रा एवं कठोर शरीर माने कठोर जो होता है ना तप, शरीर साधना के मार्ग के खिलाफ थे। इस दृष्टि से वे इस्लाम से प्रभावित प्रतीत होते हैं, जो कि ये सारे जो उस समय देखेंगे तो सूफी संतों के द्वारा जबरदस्त तरीके से करने का प्रयास किया जा रहा था। निम्नलिखित भक्ति संतों पर यहाँ पे विचार करना है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा विचार करने का प्रयास करते हैं। नंबर वन है यहाँ पे देखिए दादू दयाल, गुरु नानक, त्यागराज। अब इसमें पूछ रहा है कि इनमें से कौन उस उपदेश माने उस समय उपदेश देता था जब लोधी वंश का पतन हुआ और बाबर यहाँ पे सत्तारूढ़ हुआ। इसमें एक ही व्यक्ति का नाम है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, गुरु नानक देव। गुरु नानक देव ही थे लोधी के समकालीन। देख पा रहे हैं दादू दयाल का जो समा, समय जो दिया हुआ है, दादू दयाल का ध्यान रखिएगा, लगभग देख पा रहे हैं सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के एकदम पूर्वार्ध में ही, शुरुआत में ही गुरु नानक देव का समय है यहाँ पे। इसके अलावा त्यागराज का समय सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी के आसपास था। यह भक्ति मार्गी कवि एवं कर्नाटक संगीत के महान संगीतज्ञ थे, ध्यान रखिएगा त्यागराज। लोधी वंश का पतन चूंकि पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, जब बाबर ने पार पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोधी को हरा दिया था। उस समय गुरु नानक उपदेश देते थे, इसीलिए विकल्प बी सही उत्तर होगा। सूची वन को सूची टू से यहाँ पे आपको सुमेलित करना है, ध्यान रखिएगा सुमेलित करना है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे नाम दिया हुआ है, जैसे नामदेव हो जाएगा, नामदेव का ठीक है व्यवसाय क्या था, दर्जी थे। कबीर आपको पता है ये जुलाहा हो जाएंगे, और रविदास यहाँ पे हो जाएंगे मोची जो चमार थे, और सेना हो जाएगा यहाँ पे नाई, ठीक है, ध्यान रखिएगा सेना हो जाएगा नाई, जो जनरली इसमें से देखने के लिए मिलेगा। अगर नामदेव को छोड़ दिया जाए तो कबीर, रविदास, सेना सारे के सारे रामानंद के शिष्यों में से एक थे। तो एक का तीन और बी का हो जाएगा दो, एक का तीन, ठीक है, बी का हो जाएगा दो, ऐसा और भी ऑप्शन है। देखिए सी को देखिए, सी का हो जाएगा चार, ठीक है, सी का हो जाएगा चार, देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन दो, यहाँ पे चार भी दिया, देखिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, ठीक है। अब हमें डी भी देखना पड़ेगा, डी का हो जाएगा वन, तो देखिए डी में वन, ऐसा एक ही ऑप्शन है बी। तो एग्जाम में थोड़ा आपको ध्यान रखना है, मैं ऐसे इसीलिए करता हूँ ताकि आप लोग एग्जाम में किसी एक दो ऑप्शन को देख के जल्दीबाजी नहीं करें। बाकी आपको ठीक है कॉन्शियस माइंड में घूमना चाहिए कि बाकी अदर में भी ऑप्शन कहीं अगर सिमिलर हो तो बाकी जो मिल रहा है उसके अलावा अन्य विकल्पों को भी आप लोग मैच करने का प्रयास कीजिए।
चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित है? ये हो जाएगा इनका संबंध वैष्णव संप्रदाय से यहाँ पे हो जाएगा। चैतन्य वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत ध्यान रखिएगा कृष्ण भक्ति से संबंधित है। चैतन्य के बचपन का नाम निमाई था। चैतन्य ने कृष्ण को अपना आराध्य बनाया तथा उन्हीं की भक्ति का प्रचार किया। बहुत दिनों तक उन्होंने वृंदावन में भी निवास किया। नदियाँ आकर उन्होंने कीर्तन जुलूसों का आयोजन किया तथा वे गलियों में घूम घूम कर देखिए कृष्ण लीलाओं का कीर्तन किया करते थे। नेक्स्ट यहाँ पे तुलसीदास किसके समकालीन थे? तुलसीदास यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। सुप्रसिद्ध भक्त संत कवि गोस्वामी तुलसीदास मुख्यतः अकबर तथा जहांगीर के समकालीन थे। यद्यपि तुलसीदास के जीवन काल में देखेंगे तो हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां यहाँ पे बादशाह हुआ करते थे। तुलसीदास ने अनेक ग्रंथ लिखे जिनमें रामचरितमानस सबसे फेमस है तथा विनय पत्रिका ये भी सर्वोत्तम है। तुलसीदास का दरबार से कोई संबंध नहीं था। उन्होंने अपना अधिकांश जीवन बनारस में ही बिताया। अबुल फजल में आइन अकबरी में इनका नामोल्लेख यहाँ पे किया हुआ है। अबुल फजल आपको ध्यान होगा, आप अकबर का, ठीक है, बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि दरबारी कवि कह लीजिए, ठीक है, इतिहासकार कह लीजिए, सब था ये। रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता यहाँ पे कौन है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा देखिए तुलसीदास, ठीक है। तो रामचरितमानस की रचना गोस्वामी तुलसीदास ने यहाँ पे किया हुआ था, जो आगे चल के वाल्मीकि के द्वारा भी लिखा जाएगा। लेकिन रामचरितमानस के, ठीक है, जो रामायण वाला में जो बात है, ठीक है, वो तो फिर वाल्मीकि वाला में तो फिर है ही नहीं, वाल्मीकि वाला भी ठीक है, ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सी रचना संत तुलसीदास की यहाँ पे नहीं है? तो संत तुलसीदास की जो रचना नहीं है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, साहित्य रत्न नहीं है, क्योंकि गीतावली है, विनय पत्रिका है, कवितावली अभी हम लोगों ने देखा था। देख पा रहे गोस्वामी तुलसी द्वारा रचित बारह ग्रंथ प्रसिद्ध हैं, जिसमें पांच बड़े और सात छोटे ग्रंथ हैं। और पांच जो बड़े बड़े ग्रंथ हैं देख लीजिए, नंबर वन दोहावली, गीतावली, कवितावली, रामचरितमानस और विनय पत्रिका है। ऐसे सवाल देखिए यूपी में या फिर देख पा रहे एमपी पीसीएस में पूछा गया है। इसके अलावा पार्वती मंगल, जानकी मंगल जो सात हैं, वर वै रामायण, वैराग्य संदीपनी, कृष्ण गीतावली आदि छोटे ग्रंथ हैं। साहित्य रत्न गोस्वामी तुलसीदास की रचना नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न, विनय पत्रिका के रचयिता यहाँ पे कौन है? तो विनय पत्रिका के जो रचयिता है देख पा रहे हैं यहाँ पे तुलसीदास। निम्नलिखित युग्मों में से सही सुमेलित करने का प्रयास कीजिए। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे थोड़ा हम लोग यहाँ पे ठीक है ध्यान लगाना होगा। नंबर वन यहाँ पे ध्रुवदास, नाभादास, रस खान, उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा उस्मान यहाँ पे हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा प्रयास करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि सही सुमेलित यहाँ पे नहीं है। तो देखिए ध्रुवदास का संबंध भगवत नामावली से ही है, बिल्कुल सही है। नाभादास का संबंध भक्तमाल से है। रस खान का संबंध रसिक प्रिया से नहीं है, ध्यान रखिएगा, रस खान का संबंध रसिक प्रिया से नहीं है, बल्कि रसिक प्रिया का जो संबंध है ध्यान रखिएगा केशव दास से, केशव दास की प्रसिद्ध रचना है, ठीक है। उस्मान का हो जाएगा चित्रावली। तो सी यहाँ पे गलत है, ध्यान रखिएगा, जो सही नहीं है।
निम्नलिखित में से कौन वारकरी संप्रदाय का संत था? तो मैंने बताया था वारकरी संप्रदाय क्या था, ठीक है, सब मैंने महाराष्ट्र में जब पढ़ाया हुआ था। तो वारकरी संप्रदाय के जो संत है नामदेव, ध्यान रखिएगा नामदेव। वारकरी संप्रदाय के रूप में प्रसिद्ध विचारधारा की गौरवशाली परंपरा की स्थापना में नामदेव की मुख्य भूमिका रही है। विसोबा खेचड़ में उन्हें रहस्यवादी जीवन की दीक्षा दी तथा ईश्वर के सर्वव्यापी स्वरूप से परिचित करवाया। वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ अवस्थित कहाँ है? तो यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, बहुत फेमस नाम है पंढरपुर, बड़ा प्रश्न पूछा जाता है। वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ महाराष्ट्र के पंढरपुर में है। इस संप्रदाय के संस्थापकों में ज्ञानेश्वर का नाम अग्रण्य है। अन्य संतों में देखेंगे तो नामदेव व तुकाराम का नाम आता है। वारकरी संप्रदाय में विठोबा की पूजा की जाती है, जिन्हें कृष्ण का अवतार भी माना जाता था। नेक्स्ट प्रश्न, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? करेक्ट उत्तर हो जाएगा जहांगीर के समकालीन। तो तुकाराम का टाइम पीरियड है 1608 से लेकर उनचास तक। ऐसी मान्यता है कि 1608 में जन्मे तुकाराम सोलह सौ उनचास ईस्वी में अदृश्य हो गए। और मुगल शासक अगर हम लोग बात करें मुगल की, तो पता है कि 1605 में जब माना जाता है कि अकबर की जब मृत्यु हो गई तो फिर जहांगीर ही आएगा। 1605 से लेकर 1627 तक जहांगीर ही चलेगा, ठीक है। और उसके बाद 1628 से लेकर सोलह सौ अंठावन तक शाहजहाँ चलेगा। उसके बाद शाहजहाँ के बाद आ जाएगा, ठीक है, औरंगजेब आ जाएगा। तो यहाँ पे शाहजहाँ का विकल्प नहीं है, इसीलिए यहाँ पे जहांगीर को दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक यहाँ पे नहीं था? ध्यान रखिएगा, करेक्ट उत्तर हो जाएगा नागार्जुन। तुकाराम, त्यागराज, वल्लभाचार्य मध्यकालीन भक्ति आंदोलन से संबंधित है, जबकि नागार्जुन ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में शून्यवाद के संस्थापक थे। ध्यान रखिएगा शून्यवाद के, तो नागार्जुन का नाम तो अपने आप में ऑड हो जा रहा है यहाँ पे। नीचे दिए गए कथनों पर यहाँ पे दिया है, कथन और कारण के रूप में दिया है। चलिए देखते हैं। मध्यकाल में कह रहा है कि संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। बिल्कुल किया गया। ऑलरेडी देखिए महमूद गजनवी के समय आया हुआ था अलाउद्दीन, सॉरी क्या बोलते हैं कि आ, आ, क्या नाम है उसका, हाँ अलबरूनी जो आया हुआ था। देखिए अलबरूनी कितना सारा यहाँ पे ले गया पुस्तकों को, फारसी में अनुवाद करवाया, तो बिल्कुल सही है। आरंभिक चिश्ती सूफी संत संगीत सभाओं जिन्हें सभा समा कहा जाता था, कह रहा है कि वे यहाँ पे इनके शौकीन थे। तो यहाँ पे बिल्कुल उसका ठीक है कारण जो है, देखिए कथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, क्योंकि सब जब पुस्तक पुस्तक ले गया है भारत से, भारत में भी उस समय चल रहा था धर्म आंदोलन, माने समझ रहे हैं ना, मतलब क्या बोलते हैं भक्ति आंदोलन वगैरह चल रहा था, तो उसको देख के ही ये लोग किया है। चूँकि खानकाह वगैरह का जो कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है, कहीं ना कहीं देखेंगे खानकाह हो गया, इसके अलावा भक्ति संगीत कीर्तन हो गया, तो माना जाता है कि भक्ति के तत्वों को भी उसमें शामिल करने का प्रयास किया गया। तो कथन जो है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सॉरी, कारण जो है कथन की सही व्याख्या यहाँ पे नहीं कर रहा है, इसलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी। देख पा रहे हैं बी, ठीक है। तो मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। इन संस्कृत की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद शासक के रुचि के कारण संभव हो पाया। महमूद गजनवी देख पा रहे अनेक पुस्तकों को अपने साथ गजनी ले गया। फिरोज शाह तुगलक एवं सिकंदर लोदी ने विशेष रूप से देखिए संस्कृत में लिखी विभिन्न विदाओं की माने विद्याओं की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया। बाद में मुगल बादशाहों ने भी संस्कृत में लिखी विभिन्न विद्याओं की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया। अतः यहाँ पे दिया हुआ है कि समा संगीत गोष्ठी होती थी, चिश्ती संत संगीत के समर्थक थे तथा संगीत को ईश्वर तक पहुँचाने का ये लोग माध्यम मानते थे। स्पष्ट है कि कथन एवं कारण दोनों सत्य है, परंतु कारण जो है ना ध्यान रखिएगा कथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट प्रश्न 48 नंबर, भारत में चिश्तिया सूफी मत को यहाँ पे स्थापित किया गया था ख्वाजा मोइनुद्दीन के द्वारा। ध्यान रखिएगा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा स्थापित किया गया था। चिश्तिया देखिए सूफी मत की स्थापना माना जाता है कि अफगानिस्तान में सबसे पहले एक अफगानिस्तान में जगह है, चिश्त नामक जगह है, वहीं पे एक अबू इसहाक समी चिश्ती और एक उनके शिष्य थे ख्वाजा अबू अहमद अहमद ने यहाँ पे मने अब्दाल ने किया हुआ था। भारत में इसका सर्वप्रथम जो प्रचार प्रसार ख्वाजा मोइनुद्दीन के समय चिश्ती के द्वारा हुआ, जो ठीक है बारहवीं शताब्दी में मोहम्मद गोरी के समय आए हुए थे। जब मोहम्मद गोरी ने देखिए पृथ्वीराज चौहान को यहाँ पे ठीक है तराइन के द्वितीय युद्ध में जब पराजित कर दिया, तो वहीं पे ये अपना ठीक है मतलब जो भी खानकाह वगैरह की स्थापना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने अजमेर में ही किया। 1236 में इनकी मृत्यु हो गई और इनका शिष्य हुआ ठीक है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जो इसी के ठीक है याद में यहाँ पे कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा कुतुब मीनार की स्थापना किया गया, कुतुबुल उल इस्लाम जो मस्जिद है उसकी स्थापना किया गया। नेक्स्ट, भारत में चिश्तिया संप्रदाय का प्रथम सूफी संत यहाँ पे कौन था? याद रखिएगा शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक सर्वप्रथम अजमेर में यहाँ पे बस गया था? तो पहला ही यहाँ पे देख पा रहे हैं शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। निम्नलिखित में से कौन सूफीवाद की चिश्तिया शाखा का संस्थापक था? करेक्ट उत्तर हो जाएगा ख्वाजा अबू अब्दाल। ध्यान रखिएगा ख्वाजा अबू अब्दाल जो कि अफगानिस्तान में स्थापना किया गया था, वहीं से भारत आया। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके यहाँ पे शिष्य थे? करेक्ट उत्तर हो जाएगा ख्वाजा उस्मान हारूनी। ध्यान रखिएगा ख्वाजा उस्मान हारूनी जो उस समय लोग बगदाद का लोग हुआ करता था। तो यहाँ पे देख पा रहे ख्वाजा मोइनुद्दीन जो चिश्ती का जो जन्म था अफगानिस्तान के दक्षिणी प्रांत में हुआ था। और ये ध्यान रखिएगा मुस्लिम कैलेंडर है, लगभग हिजरी जो संवत जिसको बोला जाता है, जहाँ से मक्का से ठीक है मदीना की तरफ जब मूव किए हज़रत मुहम्मद, तो वहीं पे एक कैलेंडर चल पड़ा हिजरी संवत जिसको बोला जाता है। बाद में अपने माता पिता के साथ वे खुरासान प्रांत में बस गए। निशापुर के हरौन में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा उस्मान चिश्ती हारूनी के ये लोग शिष्य बन गए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो शिष्य थे किसके, तो अभी हम लोगों ने देखा हुआ था ख्वाजा उस्मान हारूनी के शिष्य थे।
अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नजर भेंट करने वाला प्रथम मराठा सरदार कौन था? तो ये छत्रपति शिवाजी का पोता, ध्यान रखिएगा, ठीक है, शिवाजी के पौत्र यहाँ पे ध्यान रखिएगा साहू जी, ठीक है, नाम है साहू जी, जो भी एक छत्रपति हुआ करते थे। अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के दरबार पर नजर भेंट करने वाला प्रथम मराठा सरदार शिवाजी के पौत्र साहू जी थे। शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य यहाँ पे कौन थे? तो याद रखिएगा बाबा फरीद, ध्यान रखिएगा बाबा फरीद, ठीक है। शेख निजामुद्दीन औलिया के आध्यात्मिक गुरु हजरत, ठीक है, बाबा फरीदुद्दीन पूरा नाम है, मसूद गज शंकर भी, गज शंकर भी बोला जाता है, जिनको बाबा फरीद के नाम से जाना जाता है। जन्म देखा जाए तो वर्तमान में पाकिस्तान के मुल्तान जिले के कोठवाल गांव में हुआ था। इनके अन्य प्रमुख शिष्य में जैसे कि अलाउद्दीन साबिर कलियारी और नसरुद्दीन चिरागे देहलवी हो जाएगा। शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह स्थित कहाँ पे है? ध्यान रखिएगा दिल्ली में। करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। चिश्ती सिलसिले के वंश वृक्ष को देखने से पता चलता है कि बाबा फरीद के दो प्रमुख शिष्यों में हजरत निजामुद्दीन औलिया तथा हजरत अलाउद्दीन साबिर का नाम सबसे महत्वपूर्ण है। शेख निजामुद्दीन औलिया ने बाबा फरीद की तरह अपने उपदेशों से मानव हृदय को शांति प्रदान किया। शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में स्थित है और तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु हुई। इन्हें गियासपुर अर्थात दिल्ली में दफनाया गया था। नीचे दो वक्तव्य दिया गया है, कथन और कारण के रूप में यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए थोड़ा मैचिंग करने का हम लोग फिर से प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न, मैंने पहला स्टेटमेंट कथन के रूप में, भारत में सूफियों के चिश्ती धर्म संघ का प्रवर्तक और सर्वप्रमुख व्यक्ति ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को, बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे कोई डाउट ही नहीं है। चिश्ती धर्म संघ ने अपना नाम अजमेर में स्थित ग्राम चिश्त से यहाँ पे लिया हुआ है। तो देखिए अजमेर में स्थित ग्राम चिश्त से नहीं बल्कि अफगानिस्तान से यहाँ पे चिश्त नामक स्थान से लिया गया है। कारण गलत है यहाँ पे, ठीक है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। देख पा रहे चिश्ती संप्रदाय की स्थापना अबू इसहाक समी चिश्ती ने किया हुआ था। मैं बार बार देखिए एक्सप्लेनेशन जानबूझ के बोलता हूँ ताकि आप लोगों को कॉन्शियस ब्रेन में बार बार जब जाए तो चीज़ें स्टोर हो जाए, ठीक है। अदरवाइज बहुत ही एनर्जी लगाना पड़ता है, बहुत ही घटना चक्र को कंप्लीट करवाना, मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब बोलना समझाना दोनों ही इसमें होता है, तो पढ़ाने से कहीं ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, ठीक है। किसी चीज़ को समझाना लगता है मुझे बहुत आसान है, यहाँ बोलना बहुत होता है, यहाँ पे साउंड एनर्जी बहुत यहाँ पे ज़्यादा पूरी तरीके से रिलीज होती है। इसका आप लोग ठीक है फ़ायदा उठाएं। वे अली की, ठीक है ध्यान रखिएगा, नौवीं में पीढ़ी के थे, मैंने अली की नौवीं पीढ़ी के थे ये। वे एशिया माइनर से, माने एशिया माइनर मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब जो तुर्की के वर्तमान में क्षेत्र है, पुराने समय में उसी क्षेत्र को एशिया माइनर के नाम से जाना जाता है। तो वहीं से प्रवासित होकर अफगानिस्तान में स्थित चिश्त में जाकर बस गए थे, इसीलिए वे चिश्ती कहलाए। परंतु भारतवर्ष में चिश्ती विचारधारा का प्रचार जो सर्वप्रमुख ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया हुआ था।
जिस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का साधन है, वह नाम क्या है उनका? तो मुईनुद्दीन चिश्ती। सबसे अधिक इन्होंने देखिए, ठीक है, संगीत को बना के ही यहाँ पर ईश्वर तक पहुँचने का मतलब सबसे अधिक देखिए बिल्कुल ही मतलब इस्लाम में एक परंपरा है, ठीक है, या फिर इस्लामीकरण का एक दर्शन है कि अगर उस अल्लाह से अगर मिलना है, ठीक है, तो एक अनुशासन पे बल देना होगा, क्योंकि वो जो अल्लाह इतना पवित्र है, इतना पाक है, इतना प्योर है कि ये काम व्यक्तित्व बिल्कुल ही मतलब दूषित है पूरी तरीके से, उतना श्योर नहीं है, उतना मतलब पापी टाइप का है, तो मिल ही नहीं सकता है, लीन ही नहीं हो सकता है उसमें, कैसे मिल सकता है। तो यहाँ पे इन मुईनुद्दीन चिश्ती के द्वारा बिल्कुल ही संगीत के माध्यम से इस्लाम के विपरीत व्याख्या करते हुए इन्होंने बोला कि एकदम मिल सकते हैं, अल्लाह से मिल सकते हैं। रहस्यवादी का सिद्धांत दिया कि भाई रहस्यवादी का मतलब यही है कि हर जगह ईश्वर ही ईश्वर, प्रेम के माध्यम से हर जगह ईश्वर ही ईश्वर, समझ रहे हैं ना। गाना जो मैं बार बार बोलता हूँ, हर जगह तू ही तू है, तो कुछ इसी टाइप का यहाँ को फील था। तो आसान नहीं था, ध्यान रखिएगा उस समय सूफी संतों के लिए कि उस समय मुस्लिम धर्म के विपरीत व्याख्या करते हुए ये लोगों का समाज में रहना आसान नहीं था, लेकिन इनकी विचारधारा इतनी मस्त थी कि जनसमूह इनसे जुड़ता चला गया, ठीक है। और एक उत्तर हो जाएगा ये। भारत में चिश्ती सिलसिले का प्रचार का श्रेय शेख मोइनुद्दीन चिश्ती को प्राप्त है। वे अद्वैतवाद के परंपरागत नियमों में विश्वास करते थे। अद्वैतवाद का मतलब वही है, ध्यान रखिए, उपनिषदीय जो चिंतन था ब्रह्म और जीव के संबंधों को जिन्होंने, ठीक है, दोबारा दिखाने का प्रयास किया, अर्थात शंकराचार्य ने, कि ब्रह्म ही जीव है, जीव ही ब्रह्म है, ये भी यही बात कर रहे हैं। अल्लाह हम है, हम अल्लाह है, ठीक है, मिल जाना है यहाँ पे, तो समझिए अब, ठीक है। तथा वे समाज संगीत में विश्वास करते थे। उनकी मान्यता थी कि भक्ति संगीत मतलब ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है। निम्न में से कौन चिश्ती सिलसिले से संबंध यहाँ पे नहीं है? शेख अब्दुल गिलानी, ध्यान रखिएगा, शेख अब्दुल, सॉरी यहाँ पे जिलानी है, क्योंकि जो इनका जो संबंध है यहाँ पे चिश्ती सिलसिला से नहीं है, बल्कि कादरी सिलसिला से, ध्यान रखिएगा, कादरी सिलसिला से है, ठीक है। शेख अब्दुल जिलानी का संबंध कदरिया सिलसिला से था, जबकि ख्वाजा कुप्तिया कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हो गया, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, शेख निजामुद्दीन औलिया का संबंध चिश्तिया शाखा से था। भारत में सर्वप्रथम चिश्ती सिलसिले का प्रचार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा किया गया। निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा गया? इतना अधिक इनके द्वारा गजल ही लिख दिया गया, ध्यान रखिएगा, अमीर हसन के द्वारा। अमीर हसन के द्वारा, अमीर हसन को देखिए हसन ए दहलवी भी बोला जाता है, उनकी उच्च गजलों के कारण उनको भारत का सादी कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया हुआ था? उस सुल्तान का नाम है यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी, ध्यान रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी से भेंट ही नहीं किया निजामुद्दीन औलिया ने। शेख निजामुद्दीन औलिया ने सात से अधिक सुल्तानों का राज्य देखा हुआ था, जो कि एक के बाद एक सत्तासीन होते रहे, किंतु वे कभी भी किसी के दरबार में नहीं गए। सुल्तान जलालुद्दीन ने शेख से मिलने का बहुत ही प्रयास किया, जलालुद्दीन जो खिलजी था, ठीक है, जहाँ तक कि उसने शेख के प्रिय शिष्य अमीर खुसरो के माध्यम से भी प्रयत्न किया, किंतु जब शेख को ज्ञात हुआ कि सुल्तान आने वाला है तो वे चले गए, अयोध्या चले गए। इस प्रकार जब अलाउद्दीन ने उनसे मिलने की आज्ञा मांगी तो शेख ने उत्तर दिया कि मेरे मकान के दो दरवाजे हैं, यदि सुल्तान एक के द्वारा आएगा तो मैं दूसरे के द्वारा बाहर चला जाऊंगा। इस प्रकार उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी से मिलने से इनकार कर दिया। वे महबूब इलाही के नाम से प्रसिद्ध हुए। माने महबूब इलाही माने एकदम समझ रहे हैं ना, महबूब प्यार, ठीक है, भाव को समझिए, ठीक है। कौन सूफी संत महबूब इलाही कहलाता है? देखिए कितना आसान सा आंसर हो जाएगा, शेख निजामुद्दीन औलिया। निम्नलिखित में से कौन सूफी संत महबूब इलाही के नाम से जाना जाता है? उस सूफी संत का नाम है शेख निजामुद्दीन औलिया। शेख फरीद का सर्वाधिक ख्यातिलब्ध शिष्य जिसने दिल्ली के साथ सुल्तानों का शासन देखा हुआ था, क्या नाम है? तो निजामुद्दीन औलिया। ध्यान रखिएगा, निजामुद्दीन औलिया। शेख फरीद के शिष्य निजामुद्दीन औलिया ने दिल्ली के सात से अधिक सुल्तानों का शासन देखा हुआ था। शेख निजामुद्दीन औलिया को मजहूब ए इलाही मतलब ईश्वर का प्रिय, ठीक है, और सुल्तान उल औलिया अर्थात संतों का राजा कहा जाता है। निम्न में से किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? कौन यहाँ पे हो जाएगा? करेक्ट उत्तर हो जाएगा फरुद्दीन गजे शंकर। ध्यान रखिएगा, फरुद्दीन गजे शंकर जो बाबा फरीद के द्वारा यहाँ पे लिखा गया था, ठीक है, गुरु अर्जुन देव के द्वारा, ध्यान रखिएगा इसमें से कहीं ना कहीं दिया होगा, ठीक है, यहाँ पे नहीं दिया हुआ, ठीक है, तो गुरु अर्जुन देव के द्वारा ही यहाँ पे शामिल किया गया है गुरु ग्रंथ साहिब में। और बाबा फरीद और कोई नहीं थे, बलबन के दामाद थे और उन्होंने हांसी और अयोध्या को अपने क्रियाकलाप का केंद्र बनाया हुआ था। नेक्स्ट, प्रसिद्ध संत सलीम चिश्ती रहते थे, कहाँ रहते थे? फतेहपुर सिकरी में। ध्यान रखिएगा, फतेहपुर सिकरी में अकबर के समकालीन थे। अकबर बहुत इनको मानता था, शेखू बाबा बोलता था, और अकबर ने ही, ठीक है, बहुत इनसे मांगा, मन्नत होता है ना मांगना, इनके आशीर्वाद से ही एक बेटा पैदा हुआ जिनका नाम शेख सलीम के नाम पे ही रखा गया है यहाँ पे, ठीक है, जिसको सलीम बोला गया, आगे चल के जहांगीर बोला गया। जब इनकी मृत्यु हो गई तो फतेहपुर सिकरी में ही अकबर ने इनका पूरी तरीके से दरगाह बनवा दिया। तो यही कहानी है पूरा पूरा आप देख पा रहे हैं। निम्नलिखित में से किसे शेख उल हिंद की पदवी यहाँ पे दिया गया था? किसको दिया गया था? तो शेख सलीम चिश्ती को यहाँ पे शेख उल हिंदी की पदवी दिया गया था। निम्नलिखित में से किस चिश्ती को चिराग दिल्ली कहा जाता है? करेक्ट उत्तर हो जाएगा नसरुद्दीन। ध्यान रखिएगा नसरुद्दीन। शेख नसरुद्दीन मोहम्मद शेख निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्य थे। यह अपनी पदवी चिराग दिल्ली अर्थात दिल्ली के चिराग के नाम से प्रसिद्ध हुए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित कह रहा है नहीं है? नंबर वन है यहाँ पे देखिए शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है, अजमेर में बिल्कुल सही है। बुरहान गरीब दौलताबाद जो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा राजधानी स्थानांतरण के बाद से ले जाया गया था, बुरहान उन गरीब को दिल्ली से ज़बरदस्ती उठा के दौलताबाद में बसा दिया गया।
शेख मोहम्मद हुसैनी, ध्यान रखिएगा गुलबर्गा में ये भी बहुत, ठीक है, फेमस है, ठीक है, जैसे कि एक गेसु दराज भी था, ठीक है, तो ध्यान रखना है। शेख निजामुद्दीन औलिया मुल्तान में दिया हुआ है, ठीक है, जबकि शेख, ठीक है, निजामुद्दीन औलिया यहाँ पे मुल्तान में नहीं थे, ध्यान ध्यान रखिएगा, ये बदायूं से संबंध रखते थे, ठीक है। तो यहाँ पे सब एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, ठीक है। सूची वन को सूची टू से यहाँ पे मिलाना है, देख पा रहे हैं यहाँ पे सब, यहाँ पे देखिए सिलसिला दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे जो भी संस्थापक है या फिर जो किस किस सिलसिले को मानते थे वो यहाँ पे दिया हुआ है, थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग भी, देखिए यहाँ पे, ठीक है। नंबर वन यहाँ पे दिया हुआ है ख्वाजा मोइद्दीन, ठीक है, तो ख्वाजा मोइद्दीन जो चिश्ती थे ये चिश्तिया सिलसिला से बिलोंग करते थे। शेख अहमद जो सर हिंदी था, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ये बहुत ही कट्टर जो सिलसिला था नक्शबंदिया सिलसिला, जो माना जाता है कि मुगल काल के समय ही यहाँ पे, ठीक है, फेमस हुआ था। दारा शिकोह, इसका भी याद रखना है, दारा जो सिकोह था कादरिया सिलसिला से बिलोंग करता था। और शेख बहाव सॉरी शेख शहाबुद्दीन जो था सुहरावर्दिया सिलसिला से, ठीक है। ए का तीन बी का चार, ए का तीन बी का चार, इसमें एक ही ऐसा ऑप्शन है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा डी। भारतीय इतिहास में सूफीवाद के दर्शन में निम्नलिखित कथनों पर यहाँ पे विचार करना है, ध्यान रखिएगा, सूफी इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। चलिए देखते हैं हम लोग, ठीक है। शेख अहमद सरहिंदी इब्राहिम लोदी का, ठीक है, समकालीन था, ध्यान रखिएगा, इब्राहिम लोदी का कौन, शेख अहमद सरहिंदी, ये जहांगीर का समकालीन था, तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। शेख नसरुद्दीन चिराग दिल्ली निजामुद्दीन औलिया का यहाँ पे शिष्य हैं, किसका शिष्य हैं, ठीक है, निजामुद्दीन औलिया का शिष्य हैं, तो ये बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। औरंगजेब शेख सलीम चिश्ती का समकालीन था, औरंगजेब शेख सलीम चिश्ती का समकालीन था। अब यहाँ पे ध्यान रखना है आपको कि औरंगजेब जो था, ठीक है, शेख सलीम चिश्ती का ये समकालीन नहीं था, जबकि इसके समय तो, ठीक है, जो एक नक्शबंदी जो सिलसिला यहाँ पे बड़ी तेज़ी से फेमस हुआ था, ठीक है, तो यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना होगा। तीन का गलत हो जाएगा। भारत में सूफियों की कादरी पद्धति सबसे पहले शेख नियामतुल्लाह और महमूद माने मखदूम मोहम्मद जिलानी द्वारा लाया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो दो और चार देखिए करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे दिया हुआ है दो और चार, ठीक है। यहाँ पे सारा एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग पॉज करके देख लीजिएगा, ठीक है, सारा मैंने समझा दिया है। नेक्स्ट, हठ योग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो हठ योग दिखाया मैंने बताया था आपको जब लेक्चर के दौरान नाथ पंथियों के द्वारा किया जा रहा था, तो नाथपंथियों द्वारा हठ योग क्रिया को सूफी संतों ने भी अपनाया हुआ था, ठीक है, जो कि बिल्कुल सही है, कुछ सूफी संतों ने इस चीज़ को अपनाया हुआ था, ठीक है। भारत में हठ योग को नाथ संप्रदाय के योगियों द्वारा अपनाया जाता था। नाथ संप्रदाय के संस्थापक माने जाने वाले थे, ठीक है, मत्स्येंद्र नाथ भी, मच्छेंद्र नाथ भी इनको बोला जाता है। और उनके ही एक वास्तविक संस्थापक के रूप में जो गोरखनाथ जो मंदिर है, ठीक है, उन्हीं के नाम पर रखा गया है। तो मत्स्येंद्र नाथ के शिष्य थे गोरखनाथ, ठीक है। तो हठ योग की परंपरा शुरुआत किया हुआ था। इन लोगों ने जाति व्यवस्था पे बहुत ज़बरदस्त चोट किया था, मूर्ति पूजा पे बहुत अधिक चोट किया हुआ था, मैंने ये लोग निर्गुण ईश्वर को मानने वाले लोग थे। हठ योग की क्रियाओं को सूफी संतों द्वारा भी अपनाया गया। सत्तारी सिलसिले के सूफी संत जो मोहम्मद गौस ग्वालियरी की फारसी पुस्तक बहर अल अयात में हठ योग संबंधी क्रियाओं का चित्रण मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर यहाँ पे विचार करना है। संत निम्बार्क अकबर के कह रहा है कि समकालीन थे। किसमें? संत निम्बार्क अकबर के यहाँ पे पूरी तरीके से समकालीन थे। तो जो निम्बार्क थे ध्यान रखिएगा रामानुजाचार्य के, ठीक है, समकालीन थे, गलत हो जाएगा। संत कबीर शेख अहमद सरहिंदी को अध्यात्म, सॉरी, संत कबीर जो है शेख अहमद सरहिंदी से अत्यधिक प्रभावित थे। तो ये तो मामला ही उल्टा हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे टाइम पीरियड का बहुत अधिक गैप का आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो शेख अहमद जो सरहिंदी जो लगभग देखेंगे तो सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में आएगा। कबीर तो लगभग ठीक है, देखा जाए तो चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में काफ़ी पिक पे थे, तो ऐसा तो नहीं होगा, ठीक है। तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी। निम्नलिखित संतों में से कौन यहाँ पे सूफी है? ध्यान रखिएगा, कह रहा है कि कौन यहाँ पे कह रहा है कि सूफी है। तो यहाँ पे देखिए रहीम, ये तो ठीक है सूफी नहीं होंगे, ठीक है, एक दार्शनिक रूप में थे। निजामुद्दीन औलिया बिल्कुल सही है। उसके बाद मोइदीन चिश्ती ये भी बिल्कुल सही है। रस खान ये भी नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी, दो और तीन। यहाँ पे देख पा रहे हैं ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया, मोइदीन चिश्ती ये सब है यहाँ पे, ठीक है। रहीम और रसखान देखिए मध्यकालीन भक्ति धारा के हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध कवि थे, ठीक है, रहीम और रसखान। रसखान ने प्रेम वाटिका नामक ग्रंथ की रचना भी किया। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिलों में से कौन संगीत के विरुद्ध था? नक्शबंदी सिलसिला बहुत ही मैंने एकदम यहाँ पे चलना ही नहीं चाहिए संगीत, ठीक है। सुहरावर्दी कादरिया भी बहुत अधिक सपोर्ट नहीं करते थे, ठीक है। नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना चौदहवीं सदी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने किया हुआ था। शेख अहमद सहर सह जो सरहिंदी थे, ख्वाजा बकी बिल्लाह के प्रमुख शिष्य थे, जो मुजहिद अर्थात इस्लाम धर्म के सुधारक के नाम से विख्यात हैं। उन्होंने वजहत उल सुहुद अर्थात प्रत्यक्षवादी दर्शन का प्रतिपादन किया। यह सिलसिला जो था देखिए समा मने संगीत के विरुद्ध था। सूफियों में माना जाता है कि यह सबसे कट्टरवादी सिलसिला था। उन्होंने अकबर की उदार नीतियों का विरोध किया। औरंगजेब इसी सिलसिले माने इसी सूफी सिलसिले का अनुयायी था। अति कट्टरपंथी सूफी संप्रदाय कौन था यहाँ पे? उसका नाम हो जाएगा नक्शबंदी। ध्यान रखिएगा नक्शबंदी। देख पा रहे हैं इसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में, नाम बहुत पूछा जाता है, ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने मैंने भारत में किया हुआ था। भारत में बाबर ने ही इसको, इस शाखा को लोकप्रिय बनाया था। वह अपने पिता की भांति नक्शबंद संत माने ख्वाजा उबैदुल्ला अहरार का परम भक्त था। नक्शबंदी शाखा में देखेंगे तो सम अर्थात संगोष्ठी, संगीत गोष्ठी का आयोजन इसमें पूरी तरीके से वर्जित है। इसके अतिरिक्त इस शाखा के सूफियों को जिक्र जली अथवा उच्च स्वर में संस्मरण की अनुमति भी नहीं है, परंतु वे जिक्र खफी अथवा निम्न स्वर में संस्मरण करते हैं। नक्शबंदी सूफियों ने कुरान के अक्षरशः पालन पर बल दिया। झारखंड लोक सेवा आयोग ने इसका प्रश्न देखिए यहाँ पे उत्तर का विकल्प भी माना है। निम्नलिखित युगों में से गलत को यहाँ पे आपको पहचानना है। देखिए चिश्ती यहाँ पे दिया हुआ है दिल्ली और दोआब के क्षेत्रों में, पूरा का पूरा यहाँ पे, ठीक है, क्षेत्र ही यहाँ पे दे दिया गया है। तो चिश्ती यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, कह रहा है कि गलत युगों को पहचानना है। तो दिल्ली और जो दोआब का एरिया है, वही जो गंगा यमुना का जो क्षेत्र है उसी के आसपास, दिल्ली के आसपास फैला हुआ था, बिल्कुल सही है। सुहरावर्ती देखिए, ठीक है, शुरुआत में सिंध में था, आगे चल के धीरे धीरे ये भारत के पूर्वी एरिया में भी फैलने लगा। औलिया देखिए मध्य प्रदेश, तब औलिया को ध्यान रखना है, ध्यान रखिएगा जो औलिया जो था ये मध्य प्रदेश के तरफ, यही गलत है यहाँ पे, ठीक है, गलत युगों को आपको पहचानना है। तो औलिया कोई सिलसिला यहाँ पे नहीं था, बल्कि यह दिल्ली के प्रमुख संत थे, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश में दिया है निजामुद्दीन औलिया, हजरत निजामुद्दीन औलिया जो दिल्ली में है, तो मध्य प्रदेश तो नहीं हो सकता है। फिरदौसी सिलसिला ध्यान रखिएगा, फिरदौसी सिलसिला ये हो जाएगा आपका करेक्ट बिहार में, चूँकि सुहरावर्दी का भी एक शाखा था बिहार में, ठीक है, जो मनेर शरीफ मनेर के द्वारा यहाँ पे चलाया जा रहा था, जो पटना के आसपास में उनका एक दरगाह भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो चिश्ती सिलसिले का प्रभाव देख पा रहे हैं, दिल्ली के आसपास क्षेत्र में था, सब मैंने समझा दिया है। निम्नलिखित सूफियों में से किसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना, ठीक है, उस यहाँ पे, ठीक है, सूफी संत का यहाँ पे बहुत फेमस नाम है शाह मोहम्मद गौस ने बिल्कुल ही मैंने कृष्ण को बोला कि वो तो औलिया हैं हमारे, ठीक है, वहीं हजरत निजामुद्दीन औलिया, ठीक है। सूफी संत शाह मोहम्मद गौस ने कृष्ण को औलिया के रूप में स्वीकार किया। वह सत्तारी सिलसिले के सबसे प्रसिद्ध संत थे। मुगल बादशाह हुमायूं तथा तानसेन से उनका घनिष्ठ संबंध था। सत्तारी संतों ने हिंदू और मुसलमानों के धार्मिक विचारों और रीतियों में समानता दिखाकर उनको निकट लाने का प्रयास किया। नेक्स्ट प्रश्न, शेख बहाउद्दीन जकरिया किस संप्रदाय से संबंधित थे? इनका संप्रदाय था सुहरावर्दी संप्रदाय। तो भारत में देख पा रहे सुहरावर्दी जो संप्रदाय था शेख बहाउद्दीन जकारिया से प्रारंभ हुआ। सूफियों के इस संप्रदाय में शेख सदरुद्दीन आरिफ, शेख रुकनुद्दीन अबुल फतह और शेख जलालुद्दीन सुरख आदि हुए हैं। इस संप्रदाय के संत सुखमय जीवन पर बल देते थे, धन और संपत्ति की साधना में बाधा के लोग नहीं मानता था। निम्नलिखित में से किसका संबंध सूफीवाद से यहाँ पे नहीं था? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे उलेमा। क्योंकि सूफी संत के निवास स्थान को खानकाह बोला गया। समा एवं सूफी समारोह का नाम है। शेख सूफीवाद में शिक्षण और मार्गदर्शन के लिए अधिकृत व्यक्ति को कहते हैं। इस्लाम के धार्मिक कानूनों को विद्वानों को उलेमा कहा गया। इस प्रकार सूफीवाद का संबंध देखिए उलेमा से नहीं है। नेक्स्ट, कृष्ण जीवन परक प्रेम वाटिका काव्य की रचना किया गया था किसके द्वारा? रस खान के द्वारा। तो प्रेम वाटिका काव्य ग्रंथ की रचना रस खान के द्वारा किया गया था। इसमें इन्होंने कृष्ण के जीवन को पंक्तिबद्ध किया है। सुजान रसखान भी इनकी प्रसिद्ध रचना है। रसखान की भाषा विशुद्ध ब्रज भाषा है।
निम्न में से कौन एक भक्ति आंदोलन से जुड़ा नहीं हुआ था? तो भक्ति आंदोलन से देखिए यहाँ पे, ठीक है, वल्लभाचार्य, गुरु नानक सब तो थे। अमीर खुसरो देखिए काफ़ी और नाम है, ठीक है, अमीर खुसरो यहाँ पे नहीं था। अमीर खुसरो का पूरा नाम अब्दुल, ठीक है, मैंने अबुल हसन यामिनुद्दीन खुसरो था। इसने अपने समय का एक महान विद्वान और एक महान कवि के रूप में, ठीक है, मौजूद था। वह भक्ति आंदोलन से संबंधित नहीं था। चैतन्य महाप्रभु ने देखिए मध्य गौड़ीय संप्रदाय का बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, चैतन्य महाप्रभु ने मध्य गौड़ीय संप्रदाय की स्थापना किया। वल्लभाचार्य वैष्णव धर्म की कृष्ण मार्गी शाखा के दूसरे महान संत थे। गुरु नानक का जन्म पंजाब में एक खन्नी परिवार में हुआ था। उन्होंने निराकार ईश्वर, निर्गुण ईश्वर की यहाँ पे कल्पना की और इस निराकार ईश्वर को उन्होंने अकाल पुरुष की संज्ञा दी, जिसे वर्तमान में अकाल तख्त बोला जाता है, ठीक है, मतलब समझ रहे हैं ना, अपने सिखों के द्वारा अकाल तख्त। बारह मासा की रचना किसने किया हुआ था? ये किया गया था मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा। बारहमासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने किया हुआ था। जायसी के देखिए पद्मावत हो गया, अखरावत तथा आखिरी कलाम में से पद्मावत का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। बारहमासा पद्मावत का ही एक भाग है। नेक्स्ट प्रश्न, सूची वन को सूची टू से यहाँ पे आपको सुमेलित करके चलना है। देखिए यहाँ पे मुल्ला दाऊद है, मुल्ला दाऊद का संबंध यहाँ पे हो जाएगा चांदयन से। दामोदर कवि का संबंध हो जाएगा यहाँ पे पद्मावती कथा से। सोमनाथ का संबंध हो जाएगा आशिका से और अमीर खुसरो का संबंध हो जाएगा, ठीक है, सॉरी ये उल्टा हो गया, ठीक है, अमीर खुसरो का संबंध हो जाएगा यहाँ पे आशिका से, ठीक है, और सोमनाथ का संबंध हो जाएगा राग, ठीक है, विबोध से। तो ए का वन, बी का फोर, ए का वन, ओहो मैंने लगता है कुछ गलती कर दिया, ए का वन बी का थ्री है ना, देखिए सही लगाया लेकिन मैं ढूंढ नहीं पा रहा हूँ। तो ए का वन बी का थ्री, ए का वन बी का थ्री है, यहाँ पे भी दिया हुआ है। सी का देखिए क्या है, सी का हो जाएगा चार, सी का चार, करेक्ट उत्तर हो जाएगा बी। प्रतिवर्ग माने प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर मेला लगता है। ये कहाँ लगता है? तो देवा शरीफ में, ध्यान रखिएगा देवा शरीफ में, उत्तर प्रदेश में बाराबंकी से लगभग माना जाता है कि 12 किलोमीटर दूर स्थित देवा शरीफ में प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार स्थित है, जहां प्रतिवर्ष मेला लगता है। क्राइस्ट का जन्म स्थान कहाँ है? ठीक है, बड़ा फेमस जगह है यहाँ पे बेथलहम, ठीक है, बेथलहम, ठीक है, तो यहाँ पे यही है बेथलहम वर्तमान में, ठीक है, जो इलाका है, ठीक है, वहीं जो, ठीक है, इजराइल वाला के आसपास का जो क्षेत्र है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड माना जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना क्या है? बड़ा अच्छा प्रश्न है। ईस्टर क्यों मनाया जाता है? इसका माने ईसाइयों में एक मान्यता है कि इसी दिन जो ईसा पुनर्जीवित हुए थे, ध्यान रखिएगा, इसी दिन जो है ईसा पुनर्जीवित यहाँ पे हुए थे। ईसाई मान्यता के अनुसार ईसा मसीह सूली पर चढ़ाए जाने के तीसरे दिन पुनर्जीवित हुए थे, उसी को याद में ईस्टर त्यौहार मनाया जाता है। कौन सा ईसाई संत पशु पक्षियों से प्रेम के लिए यहाँ पे विख्यात है? उसका नाम है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे असीसी के संत फ्रांसीसी, ठीक है, असीसी के संत फ्रांसीसी ऐसे ईसाई संत हैं जो पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात हैं। ईसाइयों का गुड फ्राइडे यहाँ पे क्यों मनाया जाता है? तो बहुत आसान होगा, ठीक है, ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था, उसी के लिए यहाँ पे गुड फ्राइडे मनाया जाता है। और इसी सूली से संबंधित ईस्टर जो माना जाता है कि तीसरे दिन पुनः माने मरने के बाद ईसा मसीह जीवित हो गए हैं, तो लोग ईस्टर मनाते हैं पुनर्जीवित के लिए, ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड्स, पूरा का पूरा, ठीक है, भक्ति आंदोलन सूफी आंदोलन कंप्लीट कर दिया। एक बार में क्लियर नहीं, दोबारा देखिए, दोबारा देखिए, यहाँ से प्रश्न एक दो तीन प्रश्न जितना भी हो देखिए, कम से कम प्रश्न बनेगा ही बनेगा, दो से तीन प्रश्न मान के चलिए बनता ही बनता है। तो उस टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर करने का प्रयास कीजिए। कोई एक टॉपिक नहीं है, बल्कि भक्ति आंदोलन एक है, सूफी आंदोलन एक है, दोनों को मर्ज करके यहाँ पे लगभग हमने देखा कि एट्टी नाइन नाइन्टी के आसपास क्वेश्चन है। उम्मीद है कि आप लोगों के सीरीज पसंद आ रहा होगा। पसंद आ रहा है तो देखिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्वालिटी कंटेंट है, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। सारे विषयों को यहाँ पे मेरा लक्ष्य है कि कोई भी ऐसा विषय नहीं है सिविल सर्विस को ध्यान में रखते हुए कि कोई विषय आपको कंप्लीट नहीं कराया जाए, पूरा पूरा ए टू जेड उसी के सिलेबस के पैटर्न के आधार पे आप लोगों को कंप्लीट करा दी जाएगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, thanks for watching, जय हिंद।